Hello friends, welcome to my channel Dcheftastics. तो दोस्तों, आज मैं आपको घर में ही पिज़्ज़ा की सॉस बनाने का आसान तरीका बताऊंगा। इससे आप घर पर ही बड़ी आसानी से बाज़ार जैसी, इवन उससे भी बढ़िया Pizza Sauce बना सकते हैं, बिकॉज वो पता नहीं कैसे कैसे और हर तरह के टमाटर यूज़ करते हैं। बट मैं आपको बताऊंगा कि हम घर पर इसे बिल्कुल हाइजीन और अच्छे टमाटर यूज़ करके कैसे बना सकते हैं। और इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। एंड जब कभी पिज़्ज़ा, पास्ता या कोई भी रेसिपी आपने बनानी हो तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। अब एक पैन लिया है और इसमें डाल देते हैं एक टेबलस्पून ऑयल और इसे थोड़ा गर्म होने देते हैं। और जैसे ही गर्म होगा हम डाल देंगे यहाँ गार्लिक क्लोव्स। और इसे कुछ देर भून लेंगे और जैसे ही इनका थोड़ा कलर चेंज होगा हम डाल देंगे अनियंस और साथ ही ऐड कर देंगे ग्रीन चिली। इन्हें रफली चॉप ही किया है, आप कैसे भी काट के डाल सकते हैं, बिकॉज बाद में हमें इसे ग्राइंड ही करना है। बस अब इसे चलाते हुए थोड़ा भून लेते हैं और जैसे ही थोड़े ट्रांसलूसेंट होते हैं हम ऐड कर देंगे जिंजर पेस्ट और फिर इसको भी इसके साथ अच्छे से भून लेंगे। इसे तब तक भूनना है जब तक इसकी रॉ स्मेल चली नहीं जाती। देखिए ये भुन चुका है। बस अब ऐड करेंगे टमाटोज़ और इसको भी रफली चॉप करके ही डाल रहे हैं। टमाटर ऐड करने के बाद इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बस अब इसे पाँच से छः मिनट तक ढक कर पकाना है जब तक टमाटर मशी ना हो जाए। तो देखिए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और टमाटर अच्छे से पक गए हैं। बस अब इसे निकाल कर ठंडा कर लेते हैं, फिर इसको ग्राइंड करेंगे। तो दोस्तों ठंडा हो गया है, तो चलो ग्राइंड करके लाते हैं। तो देखिए हमने ग्राइंड कर लिया है। अब हमने क्या करना है, अब हम फिर से पैन में एक टेबलस्पून ऑयल डालेंगे और जैसे ही ऑयल हल्का गर्म होगा, ज़्यादा गर्म नहीं करना है, इसमें हम कश्मीरी रेड चिली पाउडर डालेंगे और साथ ही डालेंगे ऑरिगेनो। और ये कश्मीरी चिली से कलर बहुत ही अच्छा आता है। और बस साथ ही ऐड कर देंगे ग्राइंड प्यूरी और इसे थोड़ी देर पकने देंगे। बस अब ऐड करेंगे one teaspoon salt, half teaspoon sugar.
और half teaspoon red chilli flakes. और अगर आप घर वाले रेड चिली फ्लेक्स की रेसिपी देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं। बस अब इसे अच्छे से मिला लेंगे और अब ऐड करेंगे टू टेबलस्पून tomato sauce और इसे भी अच्छे से मिला देंगे। बस अब इसे कवर करके तीन से चार मिनट पकाएँगे जब तक ऑयल अलग नहीं हो जाता। तो देखिए ऑयल अलग हो चुका है और तैयार है हमारी पिज़्ज़ा सॉस। देखिए कितनी आसानी से कुछ ही मिनटों में तैयार हो गई है और टेस्ट मार्केट की सॉस से भी अच्छा है और मोर ओवर पता है कि कैसे टमाटर यूज़ किए हैं। आप इसे किसी भी ग्लास के कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। तो दोस्तों, अगर ये रेसिपी आपको यूज़फुल लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। एंड प्लीज़ अभी तक जिन्होंने SUBSCRIBE नहीं किया है वो नीचे जो लाल कलर में ये SUBSCRIBE बटन दिख रहा है इसे दबा दीजिए। हम्म, दबा दिया? तो अब ये जो घंटी दिख रही है इसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। Thank you friends.